बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस लेक्चर में आपको hyper parameter tuning on a single model and then hyperparameter tuning on on multiple models and then select the best models out of those models, इस पे हम काम करने वाले हैं, which is one of the top rated subjects in machine learning. क्या Hyper parameter tuning, अगर आप नाम सुनते हैं तो आपको काफ़ी लोगों ने ये बात पहले भी बताई होगी। अच्छा जी, हम क्या कर रहे हैं, हम सेम मॉडल सिलेक्शन के अंदर बल्कि एक नई ऐप बनाते हैं, उसी के अंदर ज़रूर एक नई फाइल बनाते हैं। इसको मैं बोलता हूँ hyper parameter underscore tuning dot I P Y N B. तो बिल्कुल ज़ीरो से स्टार्ट करने का मज़ा आपने। यहाँ पे मैं लिखता हूँ जनाब हेडिंग इसकी Hyper parameter tuning, और यहाँ पे हम स्टार्ट करते हैं काम को। तो काम को स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं कि हमने पहले सबसे लाइब्रेरीज को इंपोर्ट करना होता है, जो एक टास्क है। इंपोर्ट लाइब्रेरीज मैं यहाँ पे लिखता हूँ, इंपोर्ट लाइब्रेरीज। हम करते हैं pandas, numpy, matplotlib, seaborn, and then हम यहाँ पे अपनी बाकी लाइब्रेरीज को इंपोर्ट करेंगे जो जो हमने काम करना है। From now I will import also, बल्कि इसको बाद में करता हूँ, मैं पहले आपको ये यहाँ पे रन करके दिखा दूँ। ये हमने पांच लाइब्रेरीज इंपोर्ट की। इसके बाद हम डेटा इंपोर्ट करते हैं। सेम वही चीज़ बार बार मैं इस वजह से बताता रहता हूँ ताकि ताकि आपके माइंड में ये एक दफ़ा बैठ जाए कि ये बेसिक स्टेप्स हैं, ठीक है। अगर मैं इतने सालों के बाद नहीं थक रहा इन चीज़ों को लिखने में, आपको भी नहीं थकना चाहिए। D F dot head, right जी। फिर हमने क्या करना होता है, डेटा को फ़ौरन से इनकोड करना होता है, जो मैंने यहाँ पे आपको पिछले लेक्चर में भी करके दिखाया था, और ट्रेन टेस्ट स्प्लिट भी कर देते हैं। हम कॉपी करता हूँ मैं इसी कोड को, encode the labels and train test split the data, मैं यहाँ पे लिखता हूँ। तो यहाँ पे हम बारी बारी इनकोडर को इनलोड किया, लोड किया हमने, और लेबल इनकोडर को लगाया कैटेगोरिकल वेरिएबल के ऊपर, और हमारे पास ये सारे के सारा जो डेटा है ये इनकोड हो जाना चाहिए। बट we will see कि ये सच में इनकोड कर रहा है कि नहीं कर रहा। उसके लिए हमने क्या करना है, डी एफ डॉट इन्फो का हमने कमांड लगानी है और इसको रन करना है। एंड you can see कि चारों की जो चारों टाइप्स हैं वो कैटेगरीज हैं, इस वजह से हम यहाँ पे कैटेगरी लिखेंगे तो ये इनकोड हो जाएगा और फिर हमारे पास ट्रेन टेस्ट स्प्लिट हो जाएगा। हमारे पास यहाँ पे ये येलो लाइंस आ रही हैं, इसका मतलब ट्रेन टेस्ट स्प्लिट हमने नहीं लगाया। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ from model selection, from S K learn dot model selection train test split, तो ये हमारे पास हो गया, ठीक है। यहाँ तक समझ आ गई, हमने डेटा को ट्रेन टेस्ट स्प्लिट कर लिया। अब हम जब एक सादा मॉडल लगाते थे तो हम लिखते थे मॉडल is equal to और उस मॉडल का नाम लिखते थे, यानी कि के नियरेस्ट नेबर अगर मैं लिखता हूँ तो उसके लिए के एन एन या के नेबर रिग्रेसर करके लिखते थे। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, from S K learn dot neighbours import K nearest neighbour regressor, और यहाँ पे लिखते हैं model is equal to K nearest neighbour regressor, और रिग्रेसर के नंबर फाइव दे देते थे। फिर हम डेटा पे इसको फिट करते थे, फिर हम क्या करते थे, प्रिडिक्ट, यानी कि y underscore predict model X test को प्रिडिक्ट कर देते थे, और फिर हम उसकी एक्यूरेसी फाइंड आउट करते थे। और ये एक दफा लगाने का तरीका होता था एक मॉडल को, ऐसे ही है। और हमारे पास वाई प्रेडिक्शन की वैल्यूज वैल्यूज आ जाती थी, जिसके बाद हम क्या करते थे, एक्यूरेसी या डिफरेंट किस्म के पैरामीटर्स जो हैं वो हम प्रिंट करना स्टार्ट कर देते थे कि इसके पास ये पैरामीटर है, फलां चीज़ है, फलां चीज़ है, फलां चीज़ है। लेकिन अब मैं आपको दिखाता हूँ कि यहीं पे अगर हमने यहाँ पे पैरामीटर चेंज करने हो तो वो कैसे करेंगे। तो मैं सिर्फ इस स्टेप से मॉडल इज इक्वल टू, इसको मैं बोल देता हूँ के नेबर रिग्रेसर, और ये खाली ब्रैकेट लगा दी, ठीक है। इतनी सी बात याद रखिएगा। ये हमारा मॉडल, खाली मॉडल हमने यहाँ से स्टार्ट कर लिया। अब जब खाली मॉडल स्टार्ट कर लेना है, इसके बाद हमने बताना है कि ये ये पैरामीटर्स को टेस्ट करो और उनमें से बेस्ट चूज करो। इसके लिए मैं यहाँ पे लिखता हूँ पैराम्स और इक्वल टू, अब एक हमने डिक्शनरी बनानी और डिक्शनरी के अंदर वो पैरामीटर्स देने हैं जो हमें चाहिए। मैं कहता हूं कि नेबर्स तुमने तीन भी चलाने हैं, पांच भी चलाने हैं, सात भी चलाने हैं, नौ भी और ग्यारह भी। पांच वैल्यूज हैं हमारे पास नेबर्स की, और पांचों की पांचों में से बेस्ट को सिलेक्ट कर लो, ठीक है। फिर मैं कहता हूं कि वेट्स निकालो, जो यूनिफॉर्म है और डिस्टेंस है, दो किस्म के आपके पास पैरामीटर पैरामीटर होते हैं जब आप नियरेस्ट नेबर की बात करते हैं, इन दोनों में से बेस्ट को चूज कर लो। फिर तीसरा मैट्रिक मैं बताता हूं कि यूक्लिडियन और मैनहट्टन डिस्टेंस को मेजर करो, जो बेस्ट है उसका रिजल्ट दो। बाय द वे, आपको यूक्लिडियन और मैनहट्टन डिस्टेंस का तो पता है ना, पिछले लेक्चर में अगर आपने देखा है। अब यहाँ पे पढ़े जाने ने सारे कि किसने पिछला लेक्चर देखा या नहीं देखा। यूक्लिडियन डिस्टेंस और मैनहट्टन डिस्टेंस का अगर नहीं पता तो पिछला लेक्चर जरूर देखें, के नियरेस्ट नेबर के अंदर बड़ी डिटेल में और फनी तरीके से मैंने बताया, अगर आपको नहीं याद तो। सालन लेने जाता है कोई बंदा, उसका नेबर का डिस्टेंस कितना होगा, उसकी इक्वेशन क्या होंगी, इस तरीके से मैंने बताया, ठीक है। तो वो कौन सा लेक्चर है, वो अगर आप के नियरेस्ट नेबर के ऊपर जाएंगे तो वहां पे आपको लेक्चर जो है के नियरेस्ट नेबर की मैथमेटिक्स के अंदर ये सारी चीजें मिलेंगी, लेक्चर नंबर 22.27। मैं यहाँ पे आपको दिखा भी देता हूँ ताकि आपको याद रहे। ये वाला लेक्चर है 22.27, इसके अंदर ये सारी चीजें मौजूद हैं गिटहब के ऊपर।
इक्वेशंस और मैथमेटिक्स भी इसके अंदर मौजूद है, अगर आप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। By the way Euclidean distance और मैनहट्टन डिस्टेंस क्या होता है, इसके ऊपर अगर मैं बहस करने लगूं तो अच्छा खासा टाइम लग जाएगा, लेकिन मैं आपको तस्वीरों के साथ बता देता हूँ। अगर आप यहाँ पे जाएं, Euclidean distance versus Manhattan distance ये लिखें, और जो फास्ट फास्टेस्ट वे होता है सीखने का वो ये होता है, ठीक है। और अगर आप इस पर क्लिक करें तो यूक्लिडियन डिस्टेंस ऐसा डिस्टेंस होता है जो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक होता है। अगर एक मुसल्लिस बनाई, सॉरी एक ट्रायंगल बनाए नाइन्टी की, नाइन्टी डिग्री की, जिसको राइट एंगल ट्रायंगल बोला जाता है, तो उसके अंदर जो वितर है, यानी कि जो आपका हाइपोटेन्यूज का डिस्टेंस होता है from point A to C, हम उसको जब मेजर करते हैं तो डायरेक्ट लाइन लगाते हैं। मैनहट्टन डिस्टेंस क्या होता है, आपको ब्लॉक बाय ब्लॉक जाना होता है। मैं इसकी मिसाल ऐसे देता हूँ कि अगर आप एक कॉलोनी में रहते हैं, आप घरों की छतों से दही लेने तो नहीं ना जाते, आप क्या करते हैं, एक सड़क से जाते हैं, उधर से राइट टर्न लेते हैं, फिर लेफ्ट लेते हैं, फिर राइट लेते हैं, फिर लेफ्ट लेते हैं, फिर राइट लेते हैं, फिर आप पहुंचते हैं दही वाली दुकान पे, ठीक है, फिर वापस आते हैं। अगर आप घरों की छतों से फलांग फलांग के एक सीधी लाइन पे जाएं कि यहाँ से वहां पे दही की दुकान है, तो that would be Euclidean distance, otherwise it would be Manhattan distance. तो इन दोनों डिस्टेंसेस की बेस पे आप अंदाजा लगाते हैं कि के नियरेस्ट नेबर कौन सा है, और नियरेस्ट नेबर जाहिर बात है एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट का डिस्टेंस को ही नेबर बोला जाता है, तो आपको ये सारी समझ आ जाएगी। तो मैंने ये वाले मैट्रिक्स यहाँ पे रखे हुए हैं, पैरामीटर सॉरी, और इन पैरामीटर्स को हमने आपस में सभी को यहाँ पे चलाना है, ठीक है। अब आप देखें टोटल पांच नेबर की टाइप है, दो ये हैं, दो ये, पांच दो बार दस, दस दो बार कितने हो गए बीस। तो टोटल कॉम्बिनेशन इसके कितने बनते हैं, बीस combination according to my calculation. इससे ज्यादा भी इसके कॉम्बिनेशन बन सकते हैं अगर आप ट्रिपल कॉम्बिनेशन के अंदर कॉम्बिनेटोरी एनालिसिस के अंदर जाएं, but for now minimum twenty इसके कॉम्बिनेशन बनते हैं। यानी कि एक मॉडल जो पिछले टाइम एक ही दफा चल रहा था, अब वही मॉडल बीस दफा चलेगा, और उन बीस दफा चलने में जिस जिस कॉम्बिनेशन का सबसे बेस्ट रिजल्ट आएगा वो वाला कॉम्बिनेशन हमारे बेस्ट मॉडल के पैरामीटर्स को शो करेगा। That is how you actually see the difference between different model. अच्छा, ये तो हमने कर लिया। ये काम होता कैसे है, उसके लिए एक टर्मिनोलॉजी यूज होती है ग्रिड सर्च सीवी। यानी कि इन तीनों पांचों को लिखो, फिर दो को लिखो, फिर लास्ट पे दो को लिखो, इनका एक ग्रिड बनाओ, फिर उसका हर एक कॉम्बिनेशन उस ग्रिड का टेस्ट करो, ठीक है। उसको बोलते हैं ग्रिड सर्च सीवी, जिसको हम शो करते हैं ऐसे जीएस लिखने के बाद हम ग्रिड सर्च सीवी को यहाँ पे शो करते हैं, और ग्रिड सर्च सीवी आता है from S K learn dot dot model selection और इसके अंदर ग्रिड सर्च सीवी। ये एक फंक्शन है, ये क्या करता है, इन तीनों पैरामीटर्स का ग्रिड बनाएगा और बेस्ट कॉम्बिनेशन लेके आएगा, ठीक है। यार वो बचपन में नहीं आपने खेला डिकम डिकम डोया डो, ਜਿਵੇਂ ਤੇਰਾ ਮਾਂ ਪਿਓ ਇੱਕ ਦਾ ਨਾਂ ਆਏ ਤੇ ਇੱਕ ਦਾ ਨਾਂ ਆਏ, नहीं से खेला हुआ। चले आपने ये तो खेला होगा कि मैं अपनी टीम ये वाली सिलेक्ट करनी, वो मेरी तरफ आ गया, वो मेरी तरफ आ गया, वो मेरी तरफ आ गया, वो मेरी तरफ। एक ऐसा बंदा भी होता है जो दोनों तरफ होता है या दोनों तरफ नहीं होता, उसको एम्पायर खड़ा कर देते हैं और लास्ट पे उसको छह बॉल खिलाते हैं, याद है? और जिस बेचारे की थोड़ी सी उम्र ज्यादा हो जाती है उसको तो कहते हैं बच्चों में क्यों खेलने आए हो, एम्पायर बन जाओ या रेफरी। या तो बेचारा फिर मेरे जैसा कोई फट्टे पे बैठ के देख रहा होता है कि बच्चे खेल रहे हैं, ठीक है, या तो दूसरों को रोक रहा होता है इधर नहीं आना, इधर बच्चा बॉल करा रहे हैं। सो वो जो कॉम्बिनेशन होता है, एक मेरी तरफ आ गया, एक मेरी तरफ आ गया, that is how you select the team member. यहाँ से बेस्ट टीम आपने सेलेक्ट करनी है। आप यही समझें कि यहाँ पे आपके पास पांच कप्तान है, पांच की पांच टीमें सेलेक्ट करनी है फ्रॉम these things, ठीक है, कॉम्बिनेशन ऑफ डिफरेंट मैट्रिक्स। वो टीम सिलेक्शन जो है वो बेसिकली आपकी, आपके ये वाला सेक्शन होता है, ठीक है। तो ग्रिड सर्च सीवी उस टीम सिलेक्शन के लिए हेल्प करती है। आप प्रॉपर एक ग्रिड बनाते हैं और यहाँ पे आप लिखते हैं मॉडल। मॉडल क्या है आपका? के नियरेस्ट नेबर रिग्रेसर। पैरामीटर ग्रिड किसका बनाना है? ये जितने भी पैरामीटर्स बताए हैं आपने यहाँ पे, आपने क्या बताया? डिक्शनरी बताई है, डिक्शनरी के अंदर की है और उसकी वैल्यू की लिस्ट है। समझ रहे हैं बात? ये वही है कि नेबर तीन भी हैं, फिर नेबर पांच भी हैं, फिर नेबर सात भी हैं, फिर नेबर नौ भी हैं, फिर नेबर ग्यारह भी हैं। अगर आप वैसे लिखना चाहें वैसे भी ठीक है, लेकिन यही तो चीज हमें पाइथन कोडिंग में मजेदार लगती है कि आपको एक ही लिस्ट में लिख दो। इसका मतलब यही है कि एन नेबर्स तीन, दोबारा से कोमा डाल के एन नेबर्स पांच, फिर कोमा डाल के n neighbours seven, so on and so forth. तो ये डिक्शनरी प्लस लिस्ट को हमने चूज यूज करके पैराम्स बनाए हुए हैं। तो इसी तरीके से आपका ग्रिड बनेगा, पैरामीटर ग्रिड, ठीक है। तो क्रॉस वैलिडेशन यानी कि पांच आपने बेस्ट, अ, टीम्स लेनी है, उसको क्रॉस वैलिडेट करना है। नंबर ऑफ जॉब्स आप बता सकते हैं, वर्बोस बता सकते हैं। ये क्या करते हैं, ये दोनों चीजें बेसिकली आपकी, अ, जो फ्यूचर में यानी कि नीचे जो कॉम्बिनेशन आ रहा होता है उसको शो कर रही होती है कोडिंग के अंदर, ठीक है। So this is how you can do. Otherwise अगर आप सी वी फाइव लिखते हैं that is more than enough, इससे आगे कोड लिखने की आपको जरूरत नहीं पड़ती। यहां तक क्लियर होगी जी बात? क्या ख्याल है? अगर मैं और मैट्रिक यहाँ पे लिख दूं तो कोई मसला तो नहीं है? है मसला। जिन बेचारों का पीसी स्लो है, बीस को चार से मल्टीप्लाई करें कितने बनता है? अस्सी। अस्सी दफा एक मॉडल ट्रेन होना है, अस्सी दफा। यही नहीं, उसके बाद उसमें से बेस्ट भी चूज होना है, यानी कि आप पांच सात मॉडल एक्स्ट्रा रख लें। तो जिसके बेचारे के पीसी पे एक नहीं मॉडल चलता वो अस्सी कैसे चलेंगे? इस वजह से मैं टिप्स के डेटा सेट पे आपको ये बता रहा हूँ, मैं बड़े डेटा सेट पे Machine Learning नहीं करके दिखा रहा। ये इतने से कोड को चलने के लिए अगर आपका वन मिलियन का डेटा सेट है, याद करें गूगल प्ले स्टोर का डेटा, तो उसका लेके भाई होगा अपना पीसी ला के तो सौ जाओ, सुबह नूं पता लगू जी हले एक ट्यूनिंग हुई।
मतलब सुबह तक आपकी अभी सिर्फ एक ट्यूनिंग हुई है, अभी मल्टीपल ट्यून्स होने रहते हैं। That is how this is, uh, kind of effective. कैसे? आपके पास जब इतनी बड़ी कैलकुलेशन आती है तो आप अपने पीसी पे नहीं करते, आप सर्वर सिस्टम्स पे करते हैं, और वो सर्वर सिस्टम आपको यूनिवर्सिटी या आपकी कंपनी देती है, आप वहाँ पे ये परफॉर्मेंस करते हैं। इस वजह से छोटे डेटा सेट पे हमेशा ये काम होता है, आपके अपने पीसी में छोटे डेटा सेट पे ये चल जाएगा, but on big data set you need to wait, और जब तक आपके पास एक अच्छा सिस्टम नहीं आ जाता तब तक आप इस पर काम नहीं करेंगे। ठीक है जी, यहाँ तक क्लियर होगी बात कि ये क्यों हम कैलकुलेशन किस जुमरे में लेके आते हैं। अब मैं आप, आपको आगे बताता हूँ। अब हमने यहाँ पे जैसे हम मॉडल डॉट फिट करते थे ना, अब हमने करना है जी एस डॉट फिट। समझ आई बात की? जितने ग्रिड के कॉम्बिनेशन है वो फिट करने हैं, सही है। और फिर इसके बाद हमें पता भी तो होना चाहिए ना कौन कौन से बेस्ट पैरामीटर हैं, तो फिर हम करेंगे प्रिंट करने के बाद बेस्ट पैराम्स। तो मैं इसको ऐसे लिखता हूँ एफ, एफ का तो पता है ना मैंने क्यों लिखा है या नहीं पता, बेस्ट के एन एन पैरामीटर्स, ठीक है। तो इस तरीके से हमारे पास बेस्ट पैरामीटर्स जो हैं वो आ जाएँगे। अच्छा, एक और चीज, अगर मैं चाहूँ कि यहाँ पे सीवी के बजाय और इन चीजों के बजाय मैं सिंपली स्कोरिंग लिख दूँ, चले मैं ये निकालता हूँ यहाँ से, मैं यहाँ पे स्कोरिंग लिख देता हूँ। स्कोरिंग का मतलब कि कौन सा पैरामीटर चूज करना है, तो नेगेटिव मीन स्क्वायर्ड एरर या मीन स्क्वायर्ड एरर एस के लर्न के अंदर सेम चीज ही मानी जाती है। इससे क्या होगा, आपका जो मैट्रिक है वो मीन स्क्वायर्ड एरर होगा, और उसमें से जो best performing mean squared error को रिड्यूस कर रही होगी चीज वो आपके पास आ जाएगी, ठीक है। So this is how you will select based on the score. और स्कोर की बेस पे सिलेक्ट करने का मजा ये है कि आपके पास बेस्ट पैरामीटर आ जाते हैं, फिर आप बेस्ट पैरामीटर के साथ साथ आप बेस्ट एस्टिमेटर भी निकाल सकते हैं, और बेस्ट के एन एन एस्टिमेटर निकाल के आप प्रॉपर वे में फाइनल बेस्ट परफॉर्मेंस ले आते हैं। तो मॉडल सेव करने के लिए और बाकी कामों के लिए ये छोटा सा कोड आपको मैं दे देता हूँ। G S dot best estimator. Estimator क्या होता है कि कौन सी चीज़ बेस्ट परफॉर्म करेगी वाई प्रेडिक्शन पे बेस्ट के एन एन, यानी कि ये जो चीज़ है यहाँ से इसको हमने प्रेडिक्ट पे लगाया। अब आपका मॉडल जी एस में से, यानी कि जो जी एस हमारा अस्सी मॉडल दे रहा था उसमें से बेस्ट हमने सेलेक्ट किया, और अगर बेस्ट को हमको एक नाम दे दें ऑब्जेक्ट के ऊपर तो हमारा वो मॉडल वो कहलाएगा, यानी कि बेस्ट के एन एन जो जिसके जोन जोन से पैरामीटर बेस्ट आए उसको हमने एक मॉडल की शक्ल में यहाँ पे लिख लिया। अगर आप इसको बेस्ट मॉडल भी कहें तो इट्स फाइन। तो हमने अब इससे प्रेडिक्ट करवाना है, मीन स्क्वायर्ड एरर को आपने यहाँ पे लिखना है और इसको आप सेपरेटली भी कैलकुलेट कर सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना है जी, यहाँ पे जाके फ्रॉम मैट्रिक्स में से मीन स्क्वायर्ड एरर ले लेनी है, और यहाँ पे वाई टेस्ट और वाई प्रेडिक्ट यानी कि ओरिजिनल वर्सेस प्रेडिक्टेड, इन दोनों को हमने देखना है, जिससे आपके पास मीन स्क्वायर्ड एरर आ जाएगी और आप इसको सेव कर सकते हैं विद द नेम जो आप चाहें, ठीक है। तो हम यहाँ पे किस में सेव कर रहे हैं, बेस्ट के एन एन पिकल में। मैं इसको रन करता हूँ और आपने टाइम कैलकुलेट करना है कि कितना लगता है। होपफुली इतना ज़्यादा नहीं लगेगा, बट अगर आप भी मेरे साथ ये रन करें तो लेट्स सी कि आपको कितना टाइम लगता है और मुझे कितना लगता है। मैं क्या करता हूँ, इसको रन करता हूँ, देखिएगा मुझे नौ सेकंड लगे, मिली एक सेकंड, नाइन मिली सेकंड। और हम मेरा जो बेस्ट के एन एन पैरामीटर है, एल्गोरिथम हमारे पास है जी ब्रूट, मैट्रिक हमारे पास मैनहट्टन का होना चाहिए, और एन नेबर जो है ग्यारह बेस्ट हैं, वेट्स हमारे पास डिस्टेंस की बेस पे है। ये चार बेस्ट पैराम आए हैं और इसकी मीन स्क्वायर्ड एरर कितनी है, सेवन पॉइंट सेवन थ्री, ठीक है। तो इतनी सी बात है, आप क्या करेंगे अब आपने, अब मेरी बात गौर से सुनिएगा। पिछले लेक्चर के अंदर मैंने आपको बताया कि टिप्स के डेटा सेट पे आप मॉडल्स को जब रन करते हैं मल्टीपल मॉडल सिलेक्शन के अंदर, यहाँ पे अब आपने क्या करना है, के एन एन के अंदर वो पैरामीटर लिख देने। कौन से पैरामीटर, ये ये वाले कॉपी किए, आप यहाँ पे लिख देंगे तो ये इसके पैरामीटर हो गए सिंपली, सही है, समझ आई। तो हमने बेस्ट पैराम्स निकाले, यहाँ पे डाल दिए, वहां से चूज किए, यहाँ पे रख दिए, एज सिंपल एज दैट। अगर आपको फिर भी कोई मसला हो तो आप इसको दोबारा से भी रन कर सकते हैं, और अगर आपका यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही, इसका मतलब ये है कि आपके जो टेस्ट ट्रेन डेटा सेट रखा हुआ था उसकी वैल्यूज यहाँ पे आपने स्टेगनेंट की हुई है रैंडम स्टेट लगा के, ठीक है। अगर आप इसको बार बार रन करेंगे इट विल बी चेंजिंग। अब आपको मैं दो चीजें इकट्ठी दिखाने लगा हूँ, hyper parameter tuning and model selection, ठीक है। और बेहतर यह है कि इस रिकॉर्डिंग को मैं स्टॉप करूं और अगली रिकॉर्डिंग के ऊपर हम चलें।